हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, स्वागत करती हूँ आप सबका मेरे चैनल पे, जिसका नाम है sharmitutucookingfunlifestyle। मैं बड़े दिनों से वीडियोस नहीं डाल पा रही हूँ ड्यू टू घर में एक थोड़ी सी प्रॉब्लम है, तो अगर बनाती भी हूँ तो अपलोड नहीं कर पाती हूँ। ये देखिए मैंने पाँच अंडे ले लिए और इसमें मैं थोड़ा सा फेंटी हूँ और इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाली हूँ। ऐसे वाले अंडे में बहुत कम नमक जाता है, इस बात का ध्यान रखें। थोड़ा सा मैंने दूध डाला है इसमें ताकि इसकी वॉल्यूम जो है थोड़ी सी और बढ़ जाए। मैंने चार लोगों के लिए बनाना है और दूध डालने से एक बेनिफिट ये होता है कि ये बहुत सॉफ्ट बनता है। वैसे भी सॉफ्ट ही रहता है, पर दूध डालने से इसका यमीनेस जो है ना वो बहुत बढ़ जाता है। तो मुझे बहुत पसंद है ये। और देखिए मैंने ब्रेड्स ले लिए हैं, इसके साइड्स मैंने थोड़ा काट लिया है। और मैं बताऊं आपको, ऑमलेट से मुझे ये ज़्यादा पसंद आता है। रोज़ मैं सोच रही थी, रोज़ सोचती हूँ आज क्या नाश्ता बनाऊँ, आज क्या नाश्ता बनाऊँ। तो मैंने सोचा चलो ये एक तो इजी भी है और सबको बहुत पसंद भी आता है। तो मैंने पहले ही तवे को थोड़ा ग्रीस कर लिया था डाल के ऑयल को, जो मैंने आपको नहीं दिखाया। और मैं एक ही हाथ से वीडियो बना रही हूँ और एक ही हाथ से मैं स्टैंड पे भी नहीं लगाया, क्योंकि मेरे पास टाइम ही नहीं था कि मैं इसको स्टैंड पे लगा के बनाऊँ, क्योंकि ऑर्डर्स मेरे सिर पे बहुत सारा था, बहुत कुछ करना था। तो इसलिए मैंने जल्दी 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 बनाया। तो सोचा कि बहुत दिन से आप लोगों से मुलाकात नहीं हुई है, तो इसी बहाने चलो आप लोगों से मिल लूँगी, थोड़ा वीडियो डालूँगी, तो चलो इंट्रैक्शन होता है आपका हमारा। तो ये देखिए मैंने दोनों मतलब एक साइड से ऐसे करके, और मेरा तवा जो है इंडक्शन पे वो हिल रहा है और मैं तवा नहीं पकड़ पा रही हूँ, गोल गोल घूम रहा है। गैस मेरी ख़त्म हो गया था तो मैंने इंडक्शन पे ही बना लिया। गैस के ऊपर तवा इतना हिलता नहीं है, ये इस बेस से हिल रहा है। ये देखिए मैंने अच्छे से मैंने थोड़ा लाइट ही रखा है ताकि मतलब जला जला सा ना लगे। हमारे घर में थोड़ा लाइट ही पसंद करते हैं। और ये मैंने दो पीस बना लिए है पहले, क्योंकि तवा छोटी है तो बड़ा ब्रेड बड़ा है तो दो दो पीस करके ही आ रहा है। ये देखिए मैंने सेकंड लॉट भी डाल दिया। और ये एक, एक तो बहुत हेल्दी ब्रेकफास्ट है और मैं ऑयल भी बहुत कम यूज़ करती हूँ। मुझे खाने में ऑयल जो है बहुत कम ही पसंद आता है। मैं बहुत ज़्यादा ऑयली खाना ना बनाती हूँ, ना मैं देती हूँ किसी को, ना मैं खुद खाती हूँ। तो मुझे मतलब कम ऑयल वाला ही खाना अच्छा लगता है और ये बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। अगर इसमें आपने थोड़ा सा स्वीट डाल दिया तो उन, वो और भी ज़्यादा उनको पसंद आता है। पर अभी हमने खाना था बोल के हमने इसमें शुगर नहीं डाला, नहीं तो कई लोग इसमें शुगर डाल के भी बनाते हैं तो थोड़ा सॉल्टी एंड स्वीट ही बनता है, तो बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो समटाइम्स मैं वो भी बनाती हूँ, पर अभी तो मैंने सिर्फ सॉल्ट ही डाला। पेपर डालना था पर कई लोग हैं जो हमारे घर में पेपर भी नहीं खाते हैं, तो फिर मुझे बहुत सोच समझ के एकदम सिंपल खाना बनाना पड़ता है।
कि सबको पसंद आ जाए, क्योंकि वो नहीं खाते, फिर उनके लिए अलग से बनाओ, फिर अलग से बनाओ तो बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। ये देखिए मैंने धीरे धीरे करके सारा सेक लिया और ये वाला भी मैंने देखिए क्रिस्पी कर दिया और सॉस मैंने डाल दिया पाउच वाले, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था कि मैंने बॉटल ढूंढ के दूँ उनको, मैंने फटाफट यही डाल दिया। और ये देखिए मैंने और भी मतलब बनाती जा रही हूँ, क्योंकि ये एक ऐसे है कि पर पर्सन तो चार तो खा ही लेते हैं तो इसलिए मैं बनाती जा रही थी। और वही मेरे पाँच अंडे के ही हैं, मैंने घोल और एक्स्ट्रा नहीं बनाया है। उसी पाँच अंडे में ही देखिए थोड़ा सा दूध मिक्स किया था बोल के इसका वॉल्यूम थोड़ा बढ़ गया है वॉल्यूम। और ये मैं ऐसी में ही सारा बना दूँगी, सबको हो जाएगा। तो ये देखिए, अगर आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ शेयर किया कीजिए, सब्सक्राइब किया कीजिए, है ना, लाइक भी किया कीजिए और बेल आइकन भी दबाया कीजिए। मैं बहुत टाइम से ठीक से वीडियो नहीं डाल पा रही हूँ, मैं समझ रही हूँ, पर मेरे बहुत मतलब घर में एक बड़ा एक्सीडेंट हो गया है, जिसकी वजह से मैं नहीं बना पा रही हूँ लॉन्ग वीडियोस भी, और शॉर्ट भी थोड़ा बहुत डाल देती हूँ। तो कुछ अगर किसी दिन थोड़ा सा दिल किया तो ऐसे ऐसे ही छोटा मोटा डाल देती हूँ वीडियो, क्योंकि वीडियो तो डालते रहना पड़ता है यूट्यूब में। तो मैंने ये देखिए मैंने सारा बना लिया तो कितना अच्छा बन गया। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई रेसिपी के साथ। रेसिपी कुछ भी नया नहीं है तो चलो मिलते हैं फिर।